नमस्कार जोहार, मैं पायल त्रिवेदी और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को जानने का और उनसे अपडेट होने का। तो चलिए जानते हैं झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को फटाफट अंदाज में। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि चैनल से जुड़ी तमाम अपडेट आपको मिलती रहे। और चलिए शुरू करते हैं आज की महत्वपूर्ण और पहली बड़ी खबर से।
चुनाव को लेकर डीजीपी ने की बैठक, सीमावर्ती चेक पोस्टों पर हो सघन जांच। jharkhand vidhansabha chunav 2024 को लेकर डीजीपी ने आला अधिकारियों के साथ पुलिस मुख्यालय में बैठक की है। बैठक में राज्य में निष्पक्ष तरीके से चुनाव कराने और चुनाव से संबंधित हर परिस्थितियों में निपटने के लिए कई मामलों पर चर्चा की गई। चुनाव के दौरान सीमावर्ती चेक पोस्टों पर हर गतिविधि पर नजर रखने के लिए अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया गया और वाहनों की जांच करने के लिए कहा गया। डीजीपी ने अधिकारियों से कहा कि हर हाल में चुनाव निष्पक्ष व शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न कराया जाए, सुरक्षा सहित सभी पहलुओं पर नजर रखें। राहत, दिवाली और छठ पर 7000 विशेष ट्रेनें चलेंगी। दिवाली और छठ पर भारतीय रेलवे ने 7000 विशेष ट्रेन चलाने का फैसला किया है। इससे त्योहारी सीजन में 2 लाख अतिरिक्त लोगों को गंतव्य तक पहुंचने में सुविधा मिलेगी। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने गुरुवार को यह ऐलान किया है। इनमें से बड़ी संख्या में विशेष ट्रेनें दिल्ली एनसीआर के स्टेशनों से चलेंगी। कैबिनेट फैसलों की जानकारी देने के लिए संवाददाता सम्मेलन में वैष्णव ने कहा कि त्योहारों के मौके पर इतनी बड़ी संख्या में विशेष ट्रेनें चलाने का यह रिकॉर्ड है। पिछले साल करीब 4500 ट्रेनें चलाई गई थी, वह भी रिकॉर्ड था, लेकिन इस बार संख्या और बढ़ा दी गई है। वहीं रेलवे अधिकारियों ने बताया कि यात्रियों की बढ़ती संख्या को देखते हुए मंत्रालय ने यह फैसला लिया है। रेल सेवा बढ़ाने का फैसला किया है। उत्तर रेलवे इस अवधि के दौरान बड़ी संख्या में ट्रेनें चलाएगा, क्योंकि बड़ी संख्या में यात्री देश के पूर्वी भागों में आवाजाही करते हैं। कांग्रेस को बड़ा झटका, बरही विधायक उमाशंकर अकेला सपा में शामिल। कांग्रेस ने गुरुवार की देर रात jharkhand vidhansabha chunav को लेकर अपने प्रत्याशियों की दूसरी सूची जारी की, जिसमें बरही विधायक उमाशंकर अकेला का नाम नहीं था। इससे नाराज होकर उन्होंने पार्टी छोड़ दी है और समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर ली है। उमाशंकर अकेला ने कांग्रेस पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि टिकट बंटवारे में पैसे का खेल चला है। उनसे दो करोड़ मांगे गए थे, उन्होंने पैसे नहीं दिए, इसलिए उनका टिकट काट दिया। उमाशंकर अकेला शुक्रवार को सुबह के चार बजे पलामू में समाजवादी पार्टी की सदस्यता को ग्रहण किया। सपा में शामिल होने के बाद उमाशंकर अकेला ने बरही से चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया। समाजवादी पार्टी के टिकट पर वे विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। झारखंड प्रशासनिक सेवा से सेवानिवृत्त अफसर को दिया गया दंड वापस, मिली राहत। झारखंड प्रशासनिक सेवा से सेवानिवृत्त पदाधिकारी व तत्कालीन बीडीओ बिशुनपुर गुमला उमेश कुमार सिंह को दिया गया दंड को विलोपित कर दिया गया है। यानी उन पर आरोपित झारखंड पेंशन नियमावली अंतर्गत पेंशन से 10 फीसदी की राशि की कटौती तीन वर्षों तक करने के दंड को वापस ले लिया गया है। इस संबंध में कार्मिक विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। हाईकोर्ट में पारित न्यायादेश के बाद यह आदेश दिया गया है। उनके खिलाफ यह आरोप है कि पदस्थापना काल में जलधारा योजना अंतर्गत जिले को दिए गए 250 सिंचाई कुआं निर्माण के बदले 300 कुआं निर्माण का लक्ष्य दिया गया, यानी कि लक्ष्य के विरुद्ध योजना स्वीकृत किया गया। इसी प्रकार इंदिरा आवास योजना में जिला स्तर से कुल लक्ष्य 28 निर्धारित किया गया था, लेकिन उन्होंने इसमें भी लक्ष्य से अधिक स्वीकृत किया गया। इसके अलावा सड़सठ कूप निर्माण की स्वीकृति देते हुए सत्तर हजार रुपए का विचलन कर दूसरे मद से कर अग्रिम भुगतान करने, जवाहर रोजगार योजना इत्यादि में गड़बड़ी के आरोप में उन्हें दंडित किया गया था।
मामला हाईकोर्ट में गया, जहां से उन्हें राहत मिली, जिसके बाद कार्मिक विभाग ने मामले की फिर से समीक्षा करते हुए उनको दिए गए दंड को विलोपित करने का फैसला लिया। झारखंड चुनाव में धनबल पर रोक के लिए एजेंसियां सक्रिय, बंगाल के व्यापारी से दो लाख रुपए जब्त। झारखंड विधानसभा चुनाव में धनबल पर रोक लगाने के लिए एजेंसियां पूरी तरह से मुस्तैद है। साहिबगंज जिले में झारखंड पश्चिम बंगाल की सीमा पर आज सुबह सुबह एक चेक नाका पर एक व्यवसायी से दो लाख रुपए बरामद हुए हैं। साहिबगंज जिले के बरहरवा फरक्का एनएच एट्टी के मेहतापुर के चेक नाका पर जांच के क्रम में एक व्यवसायी के पास से करीब दो लाख रुपए मिले। पूछताछ में वह संतोषजनक जवाब नहीं दे पाया। इसके बाद पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया, उसके रुपए जब्त कर लिए। व्यवसायी का नाम एनामुल हक है, वह पश्चिम बंगाल के मानिकचक का रहने वाला है। चेक नाका पर प्रतिनियुक्ति दंडाधिकारी अकमल हुसैन और एएसआई राजनाथ साहा ने इसकी सूचना थाना प्रभारी को दी। जानकारी मिलते ही बरहरवा थाना प्रभारी सुमित कुमार सिंह चेक नाका पर पहुंचे और व्यवसायी से पूछताछ की। पूछताछ में पुलिस को संतोषजनक जवाब नहीं मिला तो इस राशि को जब्त कर लिया गया। थाना प्रभारी सुमित कुमार सिंह ने बताया कि शांतिपूर्ण और निष्पक्ष मतदान कराने के लिए धन बल पर रोक लगाना जरूरी है, इसलिए चेक नाका से गुजरने वाले सभी लोगों की गहनता से जांच की जा रही है। झारखंड में आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद से 25 अक्टूबर तक लगभग 27 करोड़ रुपए के अवैध सामान और कैश जब्त हो चुके हैं। इसके पहले धनबाद जिले में गुरुवार को वाहन चेकिंग के दौरान धनबाद, जोड़ापोखर, भोरा, सिंदरी, मैथन, चिरकुंडा, मुनीडीह, कतरास, लोयाबाद, बरोरा थाना क्षेत्र में 20 लाख से अधिक नकद के अलावा दो दशमलव छह तीन नौ किलोग्राम चांदी के जेवर जब्त किए गए हैं। कांग्रेस झामुमो के पोस्ट आचार संहिता का उल्लंघन, ऑफिशियल वेबसाइट बंद हो, BJP. BJP का एक प्रतिनिधिमंडल सुधीर श्रीवास्तव के नेतृत्व में मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार से मिला। उन्होंने रवि कुमार से मिलकर ज्ञापन सौंपा, साथ ही मांग की कि कांग्रेस और झामुमो दोनों का ऑफिशियल वेबसाइट बंद किया जाए। उन्होंने कहा कि पार्टी के सोशल मीडिया प्रभारी के खिलाफ मामला दर्ज हो। श्रीवास्तव ने बताया कि चुनाव घोषणा के बाद से ही कांग्रेस और झामुमो दोनों पार्टियां जिस तरह अपने अधिकृत वेबसाइट से पोस्ट कर रही है, वो न सिर्फ आदर्श चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन है, बल्कि चुनाव आयोग को चुनौती भी है। आज जिस प्रकार का पोस्ट झामुमो और कांग्रेस कर रही है, वो किसी भी प्रकार से स्वीकार्य नहीं है। प्रतिनिधिमंडल ने झामुमो और कांग्रेस के चुनाव घोषणा के बाद से सभी पोस्ट की प्रति को चुनाव आयोग में सौंपा है। दिवाली और छठ महापर्व को लेकर चलेंगी दो स्पेशल ट्रेनें। दिवाली और छठ महापर्व पर भारतीय रेलवे में लंबी वेटिंग लिस्ट होती है, जिसकी वजह से यात्रियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसको देखते हुए रेलवे ने दो स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला लिया है। दुर्ग पटना और कोयम्बटूर बरौनी स्पेशल ट्रेन, जिसका परिचालन वाया रांची होगा।
आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो ने किया नामांकन, हिमंता बिस्वा शर्मा रहे मौजूद। आजसू सुप्रीमो सुदेश कुमार महतो ने सिल्ली विधानसभा सीट से नामांकन कर लिया है। पर्चा भरने के दौरान सुदेश के साथ असम के सीएम सह भाजपा झारखंड के चुनाव सह प्रभारी हिमंता बिस्वा शर्मा मौजूद रहे। नामांकन से पहले मोरहाबादी स्थित बापू वाटिका से समाहरणालय तक पदयात्रा का आयोजन किया गया। पदयात्रा में हिमंता बिस्वा शर्मा, सुदेश महतो की पत्नी नेहा महतो समेत एनडीए के कई नेता और हजारों कार्यकर्ता शामिल हुए। ट्रक की टक्कर से ऑटो पलटा, सात छात्राएं घायल। टांगर बसली मोड़ के समीप गुरुवार की दोपहर तेज रफ्तार ट्रक ने आगे चल रहे ऑटो को धक्का मार दिया। इससे ऑटो सड़क पर पलट गई। उसमें सवार चालक समेत मांडर कॉलेज की सात छात्राएं घायल हो गई। घायलों में टांगर बसली निवासी चालक तबारक अंसारी, जोया परवीन, गुलनाज खातून, गुलशन खातून और सकरा गांव की प्रीति कुमारी, इशरत खातून, नाजिया परवीन, सुरैया खातून शामिल है। घायलों का प्राथमिक उपचार मांडर रेफरल अस्पताल में किया गया। ऑटो चालक तबारक अंसारी को रिम्स रेफर किया गया। ऑटो चालक मांडर कॉलेज से अपनी पुत्री जोया परवीन को लेकर घर जा रहा था। ऑटो में सकरा व टांगर बसली की छह अन्य छात्राएं भी सवार थी। ऑटो को धक्का मारने के बाद बारह चक्का ट्रक फरार हो गया। jharkhand vidhansabha chunav 2024, जयराम महतो के पास है कितनी संपत्ति और कितना कैश। jharkhand vidhansabha chunav 2024 के लिए युवा नेता जयराम महतो ने डुमरी विधानसभा सीट से नॉमिनेशन फाइल किया है। अपने नामांकन में उन्होंने अन्य जानकारी के साथ अपनी संपत्ति का भी ब्यौरा दिया है। जयराम महतो द्वारा चुनाव आयोग को दिए गए ब्यौरे में बताया गया है कि उनके पास नगद मात्र अड़तीस हजार है, जबकि भारतीय स्टेट बैंक के तीन खाते क्रमशः नब्बे दशमलव दो आठ रुपये, दो सौ एक दशमलव पाँच पाँच रुपये, पाँच हजार रुपये और बैंक ऑफ इंडिया में बारह हजार छः सौ चौहत्तर रुपये हैं। इसी तरह उनके पास खेती की जमीन नहीं है, न ही उनके द्वारा जमीन में निवेश किया गया है। चितरपुर मौजा में जयराम महतो के पास 5450 स्क्वायर फीट जमीन है, जिसमें 1000 स्क्वायर फीट में मकान बना हुआ है। अपने हलफनामे में जयराम कुमार महतो ने कहा कि उनके खिलाफ चौदह मुकदमे दर्ज हैं। इन चौदह मुकदमों की जानकारी जयराम ने नामांकन पत्र के साथ दी है। सरायकेला में जमीन कारोबारी के घर में गोली मारकर हत्या। सरायकेला थाना क्षेत्र के चंद्रपुर गांव में गुरुवार की रात अपराधियों ने जमीन कारोबारी जावेद अख्तर की गोली मारकर हत्या कर दी। गुरुवार की रात मोटरसाइकिल सवार अपराध कर्मियों ने जावेद को उसके घर के पास गोली मारी है। घटना के बाद अफरा तफरी मच गई। आसपास के लोगों ने उसे तुरंत टीएमएच जमशेदपुर ले गए। वहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना के बाद अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी मौके पर पहुंचे तथा मामले की छानबीन की। घटनास्थल से दो खोखा भी बरामद हुए हैं। पुलिस मामले की छानबीन में जुटी हुई है।
दाना तूफान का व्यापक असर, सुबह से हो रही बारिश। चांडिल अनुमंडल क्षेत्र में चक्रवाती तूफान दाना का व्यापक असर देखा जा रहा है। तूफान के प्रभाव के कारण अनुमंडल क्षेत्र में मौसम का मिजाज बदल गया है। इसके प्रभाव से शुक्रवार सुबह से ही बारिश हो रही है। इसके कारण आम जनजीवन प्रभावित हो रहा है। बाजार में सन्नाटा पसरा हुआ है और सड़कों पर भी अन्य दिनों की अपेक्षा कम वाहन चल रहे हैं। वैसे विधानसभा चुनाव के प्रथम चरण के मतदान के लिए नामांकन दाखिल करने का आज अंतिम दिन था। नामांकन दाखिल करने का अंतिम दिन रहने के कारण तूफान के बावजूद राजनीतिक सरगर्मी तेज रही। तूफान का असर बिजली आपूर्ति व्यवस्था पर देखा जा रहा है। गुरुवार शाम से रात भर बिजली गुल रहने के बाद सुबह कुछ देर के लिए बिजली बहाल हुई थी। आज शुक्रवार सुबह से भी बिजली की आंख मिचौली जारी है। रांची के चडरी तालाब में मिली एक लाश, इस स्कूल का बताया जा रहा छात्र। रांची के चडरी तालाब में एक छात्र की लाश मिली है। शव मिलने के बाद सूचना पर कोतवाली पुलिस मौके पर पहुंच गई है। जो जानकारी है उसके मुताबिक मृतक छात्र सरला बिरला स्कूल का बताया जा रहा है। फिलहाल पुलिस जांच में जुट गई है। आगे की जांच के बाद ही घटना की असली वजह सामने आ पाएगी। छात्र की पहचान रांची के इरगू टोली के रहने वाले रौनक के रूप में हुई है। रौनक गुरुवार की शाम से मिसिंग था। छात्र की पहचान होने के बाद उसके परिजनों को मामले की जानकारी दे दी गई है। पूरे मामले को लेकर कोतवाली थाना प्रभारी रणजीत सिंह और लोअर बाजार थाना प्रभारी दयानंद ने बताया कि रौनक के पिता गुरुवार की शाम उसकी तस्वीर लेकर थाने में आए थे। उन्होंने कोई लिखित आवेदन नहीं दिया था, सिर्फ रौनक की तस्वीर देकर थाने से लौट गए। जो जानकारी हासिल हुई है उसके अनुसार छात्र रांची के सुखदेव नगर थाना क्षेत्र का रहने वाला है। मामले में आगे की कार्रवाई पुलिस के द्वारा की जा रही है। पिछले छह महीने में कितनी बड़ी कल्पना सोरेन की संपत्ति, कहां कहां किया निवेश। jharkhand vidhansabha chunav 2024 के लिए गांडेय से झारखंड मुक्ति मोर्चा की तरफ से मुख्यमंत्री Hemant Soren की पत्नी कल्पना सोरेन ने नामांकन दाखिल कर दिया है। अपने पर्चे में उन्होंने अपनी संपत्ति के बारे में भी जानकारी दी है। गुरुवार को नामांकन पर्चा में कल्पना ने अपनी संपत्ति और ऋण का जिक्र किया है। कल्पना के पास तेरह करोड़ तिरसठ लाख दस हजार रुपए की अचल संपत्ति है, जबकि नगद बीमा, पीपीएफ, जेवरात, शेयर, म्यूचुअल फंड मिलाकर पाँच करोड़ चौवन लाख इक्यानवे हजार छह सौ तिरासी रुपए की मालकिन है। कल्पना के पास छह माह पूर्व भी तीन वाहन थे, जिनमें मारुति एक्सेल सिक्स, अर्बनिया व्हीकल और हुंडई आई ट्वेंटी कार है। कल्पना की संपत्ति में से इकसठ दशमलव चार छह लाख का निवेश विभिन्न शेयर, गोल्ड ब्रांड और म्यूचुअल फंड में किया है। इस संपत्ति में से चौसठ दशमलव नौ लाख का निवेश एनएसएस, पोस्टल सेविंग तथा बीमा कंपनियों में कर रखा है। गांडेय उपचुनाव के समय कल्पना की संपत्ति उन्नीस दशमलव एक चार करोड़ थी, जो अब उन्नीस दशमलव एक आठ करोड़ हो गई है। यानी कि कल्पना सोरेन की संपत्ति में पिछले छह महीने में करीब चार लाख का इजाफा हुआ है, जबकि मुख्यमंत्री की संपत्ति में भी इजाफा हुआ है। छह माह पूर्व हेमंत पाँच दशमलव तीन करोड़ के मालिक थे, जबकि अब उनकी संपत्ति पाँच दशमलव चार करोड़ हो गई है।
प्रेमिका से मिलने आया था प्रेमी, दोनों को साथ देख पड़ोसी ने कर दी हत्या। मेदिनीनगर के सदर थाना क्षेत्र में एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। यहाँ एक प्रेमी प्रेमिका की मुलाकात के दौरान पड़ोसी ने उन्हें देख लिया। इसके बाद गुस्से में आकर उसने प्रेमी की टांगी से काटकर हत्या कर दी। मृतक की पहचान शुभम अग्रवाल के रूप में हुई है। पुलिस ने आरोपी अजीत कुमार सिंह के साथ लड़की के घर वालों को भी गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही हत्या में इस्तेमाल हुए टांगी को बरामद कर लिया है। मिली जानकारी के अनुसार शुभम अग्रवाल का शव पुलिस को तेईस अक्टूबर को रेलवे ट्रैक से बरामद हुआ था। पुलिस ने जब इसकी जांच की तो पता चला कि शुभम अपनी प्रेमिका से मिलने के लिए सुआ के डीटीएस टोला गया हुआ था। इसी दौरान लड़की के पड़ोसी ने दोनों को देख लिया। पड़ोसी गुस्से में आया और टांगी से वार कर शुभम की हत्या कर दी। इसके बाद प्रेमिका, उसकी मां, भाई नितेश कुमार और पड़ोसी अजीत कुमार सिंह ने मिलकर शव को रेलवे ट्रैक पर रख दिया और दुर्घटना का रंग देने की कोशिश की। पुलिस ने सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। कोडरमा से बालू कारोबारी सुभाष यादव के चुनाव लड़ने पर मंडरा रहा संकट, पटना हाईकोर्ट ने आदेश लिया वापस। पटना हाईकोर्ट जेल में बंद बालू कारोबारी सुभाष प्रसाद यादव को कोडरमा से नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए दिया आदेश को वापस ले लिया है। अरविंद सिंह चंदेल ने 22 अक्टूबर 2024 को दिया आदेश को वापस ले लिया। साथ ही कोर्ट ने इस मामले को चीफ जस्टिस की अनुमति से किसी दूसरे कोर्ट में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध करने का आदेश दिया। गौरतलब है कि 22 अक्टूबर 2024 को कोर्ट ने आवेदक को कोडरमा विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ने के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए निर्वाचन अधिकारी के समक्ष पेश करने का आदेश पुलिस प्रशासन को दिया था। साथ ही बेऊर आदर्श जेल से निर्वाची अधिकारी के पास ले जाने और वापस लाने में हुई पूरा खर्चा आवेदक से वसूलने का आदेश दिया था। इस आदेश में बदलाव के लिए सरकार की ओर से एक अर्जी दायर की गई। मालगाड़ी की चपेट में आने से लात पंचायत का युवक गंभीर रूप से घायल। बरवाडीह रेलवे स्टेशन के समीप 16 सी फाटक के पास मालगाड़ी ट्रेन की चपेट में आने से लात पंचायत के रामू राम के 50 वर्षीय पुत्र राजेश राम का पांव कट गया, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गया। घटना की जानकारी स्टेशन प्रबंधक अनिल द्विवेदी के द्वारा दिए जाने के बाद सीएचसी की एम्बुलेंस टीम ने मौके पर पहुंची और उसे उठाकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बरवाडीह लाया गया, जहां चिकित्सक डॉक्टर अनुपम एक्का व ड्रेसर राजेश चंद्र उर्फ बबलू ने प्राथमिक उपचार कर बेहतर इलाज के लिए एमएमसीएच मेदिनीनगर रेफर कर दिया। वहीं इस संबंध में चिकित्सक डॉक्टर अनुपमा एक्का ने बताया कि रक्त का बहाव ज्यादा हो गया है, इसलिए बेहतर इलाज के लिए रेफर कर दिया गया है। पूर्व डिप्टी मेयर नीरज सिंह हत्याकांड मामला, पूर्व विधायक संजीव सिंह की जमानत याचिका पर हाईकोर्ट में सुनवाई पूरी, आदेश सुरक्षित। पूर्व डिप्टी मेयर नीरज सिंह की हत्या के मामले में आरोपी झरिया के पूर्व विधायक संजीव सिंह की जमानत याचिका पर झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। मामले में दोनों पक्षों की सुनवाई पूरी होने के बाद कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया।
संजीत सिंह की ओर से जेल में साढ़े सात साल से अधिक समय बिताए जाने की अवधि को देखते हुए एवं मामले के सह अभियुक्त को कोर्ट से जमानत दिए जाने का आधार बनाते हुए जमानत का आग्रह किया गया है। नीरज की हत्या के मामले में पूर्व विधायक संजीव सिंह 11 अप्रैल 2017 से जेल में बंद है। इससे पूर्व भी हाईकोर्ट से संजीव सिंह की जमानत याचिका खारिज हो चुकी है। 21 मार्च 2017 को सरायकेला में नीरज सिंह समेत चार की हत्या हुई थी। 23 मार्च 2017 को सरायकेला थाना में नीरज के भाई अभिषेक सिंह की लिखित शिकायत पर संजीव सिंह, मनीष सिंह, पिंटू सिंह, महंत पांडे और गया प्रताप सिंह के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज हुई थी। बाद में इस केस में शूटरों के साथ अन्य संलिप्त लोगों की गिरफ्तारी हुई। गिरफ्तार आरोपियों से पूछताछ के बाद पुलिस के पास संजीव सिंह की भूमिका षड्यंत्रकारी की मिली। उसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। उसके बाद से वे बंद है। जमशेदपुर इलाके में दाना का असर, तेज हवा के साथ हो रही बारिश, स्कूल कॉलेज बंद। बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवात तूफान दाना का असर कोल्हान समेत जमशेदपुर शहर में भी देखने को मिल रहा है। गुरुवार की रात से ही तेज हवाएं और बारिश शुरू हो गई थी। शुक्रवार की सुबह से ही बारिश व हवा काफी तेज चल रही है। आम जनमानस को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। जनजीवन पर असर पड़ा है। तूफान के असर के कारण पूर्व से जिले के तमाम स्कूल कॉलेज बंद करने का निर्देश राज्य सरकार ने दिया था। हवा व तेज बारिश के कारण सड़कों व बाजार में सन्नाटा है। लोग घरों में दुबके हुए हैं।
तो ये थी झारखंड की आज की टॉप बड़ी खबरें। ऐसी ही झारखंड की टॉप बड़ी खबरें और छोटी खबरें जानने के लिए हमारे चैनल newsjharkhand को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।